नमस्कार मैं हूँ आपके साथ अनुश्का आईए बढ़ते हैं आज की इस खास ख़बर की और तिमारपुर और बुराडी विधानसभा के अंतरकत आने वाले संगम विहार और जडोदा अलाके में लोगों ने अपने घर तोड़े जाने के मामने को लेकर जबर दस्त विरोथ प्रदर्शन किया इस तुरान मकरबा चौक वजीराबाद रिंग रोड पर हजारों की संख्या में लोगों ने उतर कर जाम किया बहारी पुलसबल मौके पर मौझूद रहा लोगों ने आरुप लगाया कि राजनितिक शडियंद्र के तहट पहले लोगों को बसाया गया और अब उनके आशियाने को सरकार तुरवा रही है इसी बात को लेकर दिली के आउटर रिंग रोड पर लगा लंबा जाम हजारों बाहन जाम में फसे दिखे बुराडी विधानसभा के जड़ोडा वाड के अंतरकत आने वाली कई कॉलोनी और तिमारपूर विधानसभा की संगम विहार कॉलोनी के कुछ हिससे को कोड़ द्वारा तोडने का नोटिस जारी किया गया है जिसके बाद अन कॉलोनी में रहने वाली लाखो लोग बेघर होने के डर से अपनी मांगो को लेकर बाहरी रिंग रोड पर प्रदर्शन करने के लिए पहुँचे लोगों का कहना है कि दिल्ली सरकार और केंदर सरकार की ओड़ से पहले यहां पर लोगों को बसाये गया पास भी नहीं हुई है और पूरी दिली में इसी तरह लाखो लोग कच्ची कॉलोनी में रह रहे हैं जहां पर लोगों को बिजली वापानी के कनेक्शन भी सरकारी विभागों की ओर से नहीं दिये गए यदि कॉलोनी कच्ची है तो सरकार लोगों को बिजली वापानी के कन connection क्यों दे रही है और क्यों उन्हें बुनियादी सुधायним दी जा रही हैं कई न कहीं सरकारर अबने राजूनितिक दाउं पेचों के चलते लोगों को मोहरा बना रही है और अब इस जमीन पर बसी कालोनिको तोड़ने के लिए कबायत भी शुरूर की जा चुकी है कोर्ट से लोगों को नोटिस दिये गए लोग अपने आश्याने को बचाने के लिए नेताओं से लेकर अधिकारियों तक सभी से मिले लेकिन उनकी समस्या के समाधान के लिए कोई भी नेता वाधिकारी आगे नहीं आ रहा है वहीं कॉलोनी के लोगों का आरूप है कि इलाके के जमीदारों ने उन्हें ग्रामसभा की जमीन बेची है उन्हें नहीं बताया गया कि यह जमीन ग्रामसभा की है वहीं दिल्ली के दूसरे इलाकों में जहां वैद कॉलोनी को तोड़ा गया है तो वहीं दूसरी जगह पर सरकार ने उने बसने के लिए जमीन भी दी है लेकिन यहाँ पर जमीन मालिक को और नेता उने जूट बोलकर लोगों ने फसाया है वहीं लोगों के प्रदर्शन की वज़ा से सड़क पर लगे लंबे जाम में हजारों वाहन फसे रहे